तथा पि तुम जाकर अपने कुल का जैसा व्यवहार हो, ब्रामनों, कुल के बुढ़ों और गुरुओं से पूछ कर और वेदों में वर्नित जैसा आचार हो वैसा करो जाकर अयोध्या को दूद भेजो, जो राजा दश्रत को बुला लावे राजा ने प्रसन्द होकर कहा है क्रिपालू, बहुत अच्छा और उसी समय दूटों को बुला कर भेज दिया फिर सब महाजनों को बुलाया और सबने आकर राजा को आदरपूर्वक सिर्नवाया राजा ने कहा बाजार, रास्ते, घर, देवाले और सारे नगर को चारों ओर से सजाओ। महाजन प्रसन्द होकर चले और अपने अपने घर आए फिर राजा ने नौकरों को बुला भेजा और उन्हें आग्या दी की विचित्र मंडप सजा कर तयार करो यह सुनकर वे सब राजा के वचन सिर्पर धरकर और सुख पाकर चले उन्होंने अनेक कारीग्रों को बुला भेजा जो मंडप बनाने में कुशल और चतुर थे उन्होंने ब्रहमा की वंदना करके कार्य आरंब किया और पहले सोने के केले के खंभे बनाए हरी हरी मनियों पन्ने के पत्ते और फल बनाए तथा पदमराग मनियों मानिक के फूल बनाए मंडप की अत्यंत विचित्र रचना देखकर ब्रहमा का मन भी भूल गया बास सब हरीहरी मणियों, पन्ने के सीधे और गाठों से युक्त ऐसे बनाए जो पहचाने नहीं जाते थे कि मणियों के हैं या साधारन सोने की सुंदर नागबेली, पान की लता बनाई जो पत्तों सहित ऐसी भली मालूम होती थी कि पहचानी नहीं जाती थी उसी नागबेली के रचकर और पच्चीकारी करके बंधन, बांधने की रसी बनाएं बीच-बीच में मोकियों की सुंदर जारे हैं मानिक, पन्ने, हीरे और इफ्रोजे इन रत्नों को चीर कर, कोर कर और पच्चिकारी करके इनके लाल, हरे, सफेद और फिरोजी रंग के कमल बनाए भौन्रे और बहुत रंगों के पक्षी बनाए जो हवा के सहारे गूंचते और कूजते थे खंबो पर देवताओं की मूर्तिया गड़ कर निकाली, जो सब मंदल ध्रव्य लिए खड़ी थी गजमुकताओं के सहज ही सुहावने अनेको तरह के चौप पुराए नील मनी को कोर कर अत्यन सुंदर आम के पत्ते बनाए सोने के बौर, आम के फूल और रेशम की दोरी से बंधे हुए पन्ने के बने फलो के गुच्छे सुशोभित है ऐसे सुंदर और उत्तम बंदनवार बनाए मानो कामदेव ने फंदे सजाए हो अने को मंदल कलश और सुंदर द्वजा, पताका, परदे और चवर बनाए जिसमें मनियों के अने को सुंदर दीपक है कुस विचित्र मंडप का तो वर्नन ही नहीं किया जा सकता जिस मंडप में श्री जानकी जी दुलहिन होंगी किस कवी की ऐसी बुद्धी है जो उसका वर्नन कर सके जिस मंडप में रूप और गुणों के समुदर श्री रामचंदर जी दुलहे होंगे वह मंडप तीनों लोकों में प्रसिद होना ही चाहिए जनक जी के महल की जैसी शोभा है वैसी ही शोभा नगर के प्रतेक घर की दिखाई देती है उस समय जिसने तिरहुत को देखा उसे चौदा भुवन तुछ जान पड़े जनक पुर में नीच के घर भी उस समय जो संपदा सुशोभित थी उसे देखकर इंद्र भी मोहित हो जाता था जिस नगर में साक्षात लक्षमी जी कपट से स्त्री का सुन्दर वेश बना कर बस्ती है उस पुर की शोभा का वर्णन करने में सरस्वती और शेश भी सकुचाते है जनक जी के दूट श्री रामचंद्र जी की पवित्रपुरी अयोध्या में पहुचे सुन्दर नगर देखकर वे हर्शित हुए राजद्वार पर जाकर उन्होंने खबर भेजी राजा दश्रत जी ने सुनकर उन्हें बुला लिया दूतों ने प्रणाम करके चिठ्थी दी प्रसन होकर राजा ने स्वयं उठकर उसे लिया चिठ्थी बाचते समय उनके नेत्रों में जल, प्रेम और आनन्द के आसू छा गया शरीर पुलकित हो गया और चाती भराई हृदय में राम और लक्षमन है हाथ में सुन्दर चिठ्थी है राजा उसे हाथ में लिये ही रह गए खटी मेठी कुछ भी कहना सके शत्रुग्न के साथ जहां खेलते थे वही समाचार पाकर वे आ गए बहुत प्रेम से सकुचाते हुए पूछते हैं पिताजी चिठ्थी कहां से आई है हमारे प्राणों से प्यारे दोनों भाई कहिए सकुशल तो है और वे किस देश में है स्नेय से सने ये वचन सुनकर राजा ने फिर से चिठ्थी पड़ी चिठ्थी सुनकर दोनों भाई पुलकित हो गए स्नेय इतना अधिक हो गया कि वह शरीर में समाता नहीं भरत जी का पवित्र प्रेम देखकर सारी सभा ने विशेश सुख पाया कब राजा दूतों को पास बैठा कर मन को हरने वाले मीठे वचन बाले भहिया कहों दोनों बच्चे कुशल से तो है तुमने अपनी आखों से उन्हें अच्छी तरह देखा है न सावले और गोरे शरीर वाले वे धनुष और तरकस धारन किये रहते हैं किशोर अवस्था है विश्वामित्र मुनी के साथ है तुम उनको पहचानते हो तो उनका स्वभाव बताओ राजा प्रेम के विशेश वश होने से बार-बार इस प्रकार कह पूछ रही है भाईया जिस दिन से मुनी उन्हें लिवा ले गए तब से आज ही हमने सच्ची खबर पाई है कहो तो महाराज जनक ने उन्हें कैसे पहचाना ये प्रिया प्रेम भरे वचन सुनकर दूत मुस्कुराए दूतों ने कहा है राजाओं के मुकुट मनी सुनिए आपके समान धन्या और कोई नहीं है जिनके रामलक्षमन जैसे पुत्र है जो दोनों विश्व के विभूशन है आपके पुत्र पूछने योग्यन नहीं है वे पुरुसिन्ह तीनों लोकों के प्रकाश स्वरूप है जिनके यश के आगे चंद्रमा मलिन और प्रताप के आगे सूर्य शीतर लगता है हे नात उनके लिए आप कहते हैं कि उन्हें कैसे पहचाना क्या सूर्य को हाथ में दीपत लेकर देखा जाना है सीताजी के स्वयमवर में अनेको राजा और एक से एक बढ़कर योद्धा एकत्र हुए थे परंतु शिवजी के धनुष को कोई भी नहीं हटा सका सारे बलवान वीर हार गए तीनों लोकों में जो वीरता के अभिमानी थे शिवजी के धनुष ने सबकी शक्ती तोड़ दी बानासुर जो सुमेरु को भी उठा सकता था वह भी रिदय में हार कर परिक्रमा करके चला गया और जिसने खेल से ही कैलास को उठा लिया था वह रावन भी उस सभा में पराजय को प्राप्थ हुआ हे महाराज सुनिए वहाँ जहां ऐसे ऐसे योधा हार मान गए रगुवन श्मणी श्री रामचंद्र जी ने बिनाही प्रयास शिवजी के धनुष को वैसे ही तोड़ डाला जैसे हाथी कमल की दंडी को तोड़ डालता है धनुष तूटने की बात सुनकर परशुरामजी क्रोध में भरे आए और उन्होंने बहुत प्रकार से आखें दिखलाई अंत में उन्होंने भी श्री रामचंद्र जी का बल देखकर उन्हें अपना धनुष दे दिया और बहुत प्रकार से विंती करके वन को गमन किया हे राजन जैसे श्री रामचंडर जी अतुल्निय बली है वैसे ही तेज निधान फिर लक्षमन जी भी है जिनके देखने मात्र से राजा लोग ऐसे काप उठते थे जैसे हाथी सिंग के बच्चे के ताकने से काप उठते है हे देव आपके दोनों बालकों को देखने के बाद अब आखों के नीचे कोई आता ही नहीं हमारी दृष्टी पर कोई चड़ता ही नहीं प्रेम, प्रताप और वीर रस में पगी हुई दूतों की वचन रचना सबको बहुत प्रिय लगी सभा सहित राजा प्रेम में मगन हो गए और दूतों को निचावर देने लगे उन्हें निचावर देते देखकर यह नीती विरुद्ध है ऐसा कहकर दूत अपने हाथू से कान मूदने लगे धर्म को विचार कर उनका धर्मयुक्त बरताव देखकर सभी ने सुख माना तब राजा ने उठकर वशिष्ट जी के पास जाकर उन्हें पत्रिका दी और आदरपूर्वक दूतों को बुलाकर सारी कथा गुरुजी को सुना दी सब समाचार सुनकर और अत्यन सुख पाकर गुरु बोले पुन्यात्मा पुरुष के लिए पृत्वी सुखों से च्छाई हुई है जैसे नदिया समुद्र में जाती है यद्यपी समुद्र को नदी की कामना नहीं होती वैसे ही सुख और संपत्ती बिना ही बुलाए स्वाभाविक ही धर्मात्मा पुरुष के पास जाती है तुम जैसे गुरु, ब्रामन, गाय और देवता की सेवा करने वाले हो वैसी ही पवित्र कौसल्यादेवी भी है तुम्हारे समान पुन्यात्मा जगत में न कोई हुआ, न है और न होने का ही है है राजन, तुमसे अधिक पुन्य और किसका होगा, जिसके राम सरीखे पुत्र है और जिसके चारों बालक वीर, विनम्र, धर्म का वरत धारन करने वाले और गुणों के सुन्दर समुद्र है तुम्हारे लिए सभी कालों में कल्यान है अतेव दंका बजवा कर बारात सजाओ और जल्दी चलो गुरुजी के ऐसे वचन सुनकर हे नाथ बहुत अच्छा कहकर और सिर्नवाकर तथा दूतों को देरा दिलवाकर राजा महल में गए राजा ने सारे रनिवास को बुलाकर जनकजी की पत्रिका बांच कर सुनाई समाचार सुनकर सब रानिया हर्श से भर गई राजा ने फिर दूसरी सब बातों का जो दूतों के मुख से सुनी थी वर्णन किया प्रेम में प्रफुलित हुई रानिया ऐसी सुशोभित हो रही है जैसे मोर्नी बादलों की गरच सुनकर प्रफुलित होती है बड़ी बूढी अथ्वा गुरों की स्त्रिया प्रसन होकर आशिरवाद दे रही है माताय अत्यंत आनंद में मगन है उस अत्यंत प्रिय पत्रिका को आपस में लेकर सब हृदय से लगाकर छाती शीतल करती है राजाओं में श्रेष्ट दश्रत जी ने श्री रामलक्ष्मन की कीर्ती और करनी का बारंबार वर्नन किया यह सब मुनी की कृपा है ऐसा कहकर वे बाहर चले आए तब रानियों ने ब्रामनों को बुलाया और आनन सहित उन्हें दान दिये श्रेष्ट ब्रामन आशिर्वाद देते हुए चले फिर भिक्षुकों को बुलाकर करोडो प्रकार की निछावरे उनको दी चक्रवर्ती महाराज दश्रत के चारों पुत्र चिरंजीली हो यों कहते हुए वे अनेक प्रकार के सुन्दर वस्त्र पहंधन कर चले आनन्दित होकर नगाडे वालों ने बड़े जोर से नगाडों पर चोट लगाई सब लोगों ने जब यह समाचार पाया तब घर-घर बधावे होने लगे चौदहों लोकों में उत्साह भर गया कि जानकी जी और श्री रगुनात जी का विवा होगा यह शुप समाचार पाकर लोग प्रेम्मगन हो गए और रास्ते घर तथा गलिया सजाने लगे यद्यपी अयोध्या सदा सुहावनी है क्योंकि वह श्री राम जी की मंदल में पवित्र पुरी है तथा पी प्रीती पर प्रीती होने से वह सुंदर मंदल रचना से सजाई गई ध्वजा, पताका, पर्दे और सुंदर चवरों से सारा बाजा बहुत ही अनुठा चाया हुआ है सोने के कलश, तोरण, मनियों की जालरे, हल्दी, दूब, दही, अक्षत और मालाओं से लोगों ने अपने अपने घरों को सजा कर मंदल में बना लिया गलियों को चतुर सम से सीचा और द्वारों पर सुंदर चौप पुराएं चंदन, केशर, कस्तूरी और कपूर से बने हुए एक सुगंधित द्रफ को चतुर सम कहते हैं बिजली की सी कांती वाली चंद्रमुखी, हरिन के बच्चे के से नेत्र वाली और अपने सुंदर रूप से कामदेव की स्त्री रती के अभिमान को छुडाने वाली सुहागिनी स्त्रिया सभी सोलों श्रिंगार सचकर, जहा तहा जुंड की जुंड मिलकर मनोहर वानी से मंगल गीत गा रही है, जिनके सुंदर स्वर को सुनकर कोईले भी लजा जाती है राजमहल का वर्णन कैसे किया जाए, जहां विश्व को विमोहित करने वाला मंदप बनाया गया है अनेको प्रकार के मनोहर मांगलिक पदार्थ शोभित हो रही है और बहुत से नगाडे बज रही है कही भाट विरुदावली कुलकीर्ती का उच्चारन कर रही है और कही ब्रामन वेदध्वनी कर रही है सुन्दरी स्त्रिया श्री राम जी और श्री सीता जी का नाम लेलेकर मंगल गीत गा रही है उत्सा बहुत है और महल अत्यन्थी छोटा है इससे उसमें न समाकर मानों वहां उत्सा, आनंद, चारों और उमड चला है दश्रत के महल की शोभा का वर्णन कौन कवी कर सकता है जहां समस्त देवताओं के शिरोमी रामचंदर जी ने अवतार लिया है फिर राजा ने भरत जी को बुला लिया और कहां की जाकर घोडे, हाथी और रत सजाओ, जल्दी रामचंदर जी की बारात में चलो यह सुनते ही दोनों भाई भरत जी और शत्रुगन जी आनंदवश पुलक से भर गए भरत जी ने सब साहनी घुरसाल के अध्यक्ष बुलाए और उन्हें घोडों को सजाने की आग्या दी वे प्रसन्न होकर उठ दोडे उन्होंने रुची के साथ यथायोग्य जीने कसकर घोडे सजाए रंगरं के उत्तम घोडे शोभित हो गए सब घोडे बड़े ही सुन्दर और चंचल करनी चाल के हैं वे धर्ती पर ऐसे पैर रखते हैं जैसे जलते हुए लोहे पर रखते हों अनेकों जाती के घोडे हैं जिनका वर्णन नहीं हो सकता ऐसी तेज चाल के हैं मानों हवा का निरादर करके उड़ना चाते हैं उन सब घोडों पर भरजी के समान अवस्था वाले सब छैल्चबीले राजकुमार सवार हुए वे सभी सुन्दर है और सब आभूशन धारन किये हुए हैं उनके हाथों में बाण और धनुष है तथा कमर में भारी तरकस बंधी हैं सभी चुने हुए छबीले छैल, शूर्वीर, चतुर और नव्यूवक हैं प्रतेक सवार के साथ दो पैदल सिपाही हैं जो तलवार चलाने की कला में बड़े निपुण हैं शूर्टा का बाना धारन किये हुए रंधीर वीर सब निकल कर नगर के बाहर आख़डे हुए वे चतुर अपने घोडों को तरहत्रा की चालों से फेर रही हैं और भेरी तथा नगाडे की आवाज सुनसुन कर प्रसन हो रही हैं सार्थियों ने ध्वजा, पताका, मनी और आभूश्रों को लगा कर रतों को बहुत विलक्षर बना दिया है उनमें सुन्दर चवर लगे हैं और घंतिया सुन्दर शब्द कर रही हैं वे रत इतने सुन्दर हैं, मानो सूर्य के रत की शोभा को चीने लेते हैं अग्नित शामवर्ण घोरे थे उनको सार्थियों ने उन रतों में जोद दिया है जो सभी देखने में सुन्दर और गहनों से सजाय हुए सुशोभित हैं और जिन्हें देखकर मुन्यों के मन भी मोहित हो जाते हैं जो जल पर भी जमीन की तरही चलते हैं वेक की अधिकता से उनकी ताप पानी में नहीं दूपती अस्त्रशस्त्र और सबसा सजाकर सार्थियों ने रतियों को बुला लिया रतों पर चडचड कर बारात नगर के बाहर जुटने लगी जो जिस काम के लिए जाता है सभी को सुन्दर शकुन होते हैं श्रेश्ट हाथियों पर सुन्दर अंबारिया पड़ी है वे जिस प्रकार सजाई गई थी सो कहा नहीं जा सकता मतवाले हाथी घंटों से सुशोभित होकर घंटे बजाते हुए चले मानो सावन के सुन्दर बादलों के समुः गरते हुए जा रहे हुँ सुन्दर पालकिया सुक से बैठने योग्य तामजान जो कुर्सिनुमा होते हैं और रत आदी और भी अनेको प्रकार की सवारिया है उन पर श्रेष्ट ब्रामनों के समुः चड़ कर चले मानो सब वेदों के छंद ही शरीर धारन किये हुए हो मागद, सूत, भाट और गुन गाने वाले सब जो जिस योग्य थे वैसी सवारी पर चड़ कर चले उनमें अनेको प्रकार की इतनी वस्तुए थी कि जिनका वर्नन कौन कर सकता है सब सेवकों के समुः अपना-पना साथ समाज बना कर चले सबके हृदय में अपार हर्ष है और शरीर पुलक से भरे है सबको एक ही लालसा लगी है कि हम श्री रामलक्ष्मन दोनों भाईयों को नेत्र भर कर कब देखेंगे हाथी गरज रहे हैं उनके घंटों की भीशन ध्वनी हो रही है चारों और रतों की घरघराहट और घोडों की हिनहिनाहट हो रही है बादलों का निराधर करते हुए नगाड़े घोल शप्त कर रही है किसी को अपनी प्राई कोई बात कानों से सुनाई नहीं देती राजा दशरत के दर्वाजे पर इतनी भारी भीड हो रही है कि वहाँ पत्थर फैका जाए तो वहाँ भी पिसकर धूर हो जाए अटारियों पर चड़ी स्त्रिया मंगल थानों में आर्ती लिए देख रही है और नाना प्रकार के मनोहर गीत गा रही है उनके अत्यंत आनंद का बखान नहीं हो सकता तब सुमंत्रजी ने दो रत सजा कर उनने सूर्य के घोडों को भी मात करने वाले घोडे जोते दोनों सुंदर रत वे राजा दशरत के पास ले आए जिनकी सुंदरता का वर्णन सरस्वती से भी नहीं हो सकता एक रत पर राजसी सामान सजाया गया और दूसरा जो तेज का पुंज और अत्यन्थी शोभाय मान था उस सुंदर रत पर राजा वशिष्ठ जी को हर्ष पूर्वक चढ़ा कर फिर स्वयं शिव, गुरु, गौरी, पार्वती और गणेश जी का स्मरण करके दूसरे रत पर चढ़े वशिष्ठ जी के साथ जाते हुए राजा दश्रत जी कैसे शोभित हो रहे हैं जैसे देव गुरु ब्रहस पती जी के साथ इंद्रहो वेद की विधी से और कुल की रीती के अनुसार सब कार्य करके तथा सब को सब प्रकार से सजे देखकर श्री रामचंद्रजी का स्मरण करके गुरू की आग्या पाकर पृत्वी पती दश्रत जी शंक बजाकर चले बारात देखकर देवता हर्शित हुए और सुन्दर मंगलदायक फूलों की वर्शा करने लगे बड़ा शोर मच गया घोड़े और हाथी गर्जने लगे आकाश में और बारात में दोनों जगा बाजे बजने लगे देवांगनाय और मनुषों की स्त्रिया सुन्दर मंगलगान करने लगी और रसीले राक से शहनाया बजने लगी घंटे घंटियों की ध्वनी का वर्णन नहीं हो सकता पैदल चलने वाले सेवकगण अथ्वा पट्टेबाज कसरत के खेल कर रही है और फहरा रही है आकाश में उचे उचलते हुए जा रही है हसी करने में निपुन और सुन्दर गाने में चतुर विदूशक, मस्खरे, तरहत्रा के तमाशे कर रही है सुन्दर राजकुमार, ब्रिदंग और नगाडे के शब्द सुनकर घोडो को उनी के अनुसार इस प्रकार नचा रही है कि वे ताल के बंधान से जरा भी दिखते नहीं है चतुर नट चकित होकर यह देख रही है बारात ऐसी बनी है कि उसका वर्णन करते नहीं बनता सुन्दर शुबदायक शकुन हो रही है नीलकंथ पक्षी बाई और चारा ले रहा है मानो संपूर्ण मंदलों की सूचना दे रहा हो दाहिनी और कौव सुन्दर खेत में शोभा पा रहा है नेवले का दर्शन भी सब किसी ने पाया तीनों प्रकार की शीतल, मंद, सुगंधित, हवा अनुकूल दिशा में चल रही है श्रेष्ट, सुहागिनी, स्त्रिया भरे हुए घडे और गोद में बालक लिए आ रही है लोमडी फिर्फिर कर बार बार दिखाई दे जाती है गाएं सामने खड़ी बच्छरों को दूद पिलाती है हरिनों की तोली, बाई और से, घूमकर दाहिनी और को आई, मानों सभी मंदलों का समू दिखाई दिया शेमकरी, सफेद सिर्वाली चील, विशेश रूप से क्षेम, कल्यान कह रही है शामा बाई और सुंदर पेड पर दिखाई पड़ी दही, मचली और दो विद्वान ब्रामन हाथ में पुस्तक लिए हुए सामने आए सभी मंगल मैं, कल्यान मैं और मनोवांचित फल देने वाले शकुन मानों सच्चे होने के लिए एक ही साथ हो गए स्वयं सगुन ब्राहमा जिसके सुंदर पुत्र है, उसके लिए सब मंगल शकुन सुलब है जहां श्री रामचंद्र जी सरीखे दूलहा और सीता जी जैसी दुलहिन है, तथा दश्रत जी और जनक जी जैसे पवित्र समधी है ऐसा ब्या सुनकर मानों सभी शकुन ना चुठे और कहने लगे अब ब्राहमा जी ने हमको सच्चा कर दिया इस तरह बारात ने प्रस्थान किया घोडे हाथी गरज रही है और नगाडों पर चोट लग रही है सूर्य वंज के पता का स्वरूप दश्रत जी को आते हुए जानकर जनक जी ने नदियों पर पुल बंधवा दिये बीच बीच में ठहरने के लिए सुन्दर घर, पड़ाव, बनवा दिये जिन में देवलोग के समान संपदा च्छाई है और जहां बारात के सब लोग अपने अपने मन की पसंद के अनुसार सुहावने उत्तम भोजन, बिस्तर और वस्तर पाती है मन के अनुकूल नित्य नए सुखों को देख कर सभी बारातियों को अपने घर भूल गए बड़े जोर से बचते हुए नगाडों की आवाज सुनकर श्रेष्ट बारात को आती हुई जानकर अगवानी करने वाले हाथी, रत, पैदल और घोडे सजा कर बारात लेने चले हुए झाले हुए जा हुए ने सराइब खिज è थान too connect झाल झाल